संस्कार के छ इस्तम्भों में एक इस्तम्भ है वह है समरपणा इंसान को अपने जीवन में समरपण देना पड़ता है समरपण जब दे देता है तो अपने जीवन का काया कल्प हो जाया करता है समरपण बहुत बड़ी चीज है हर कोई व्यक्ति समरपण नहीं दे सकता है समरपण देने वाला ही अपने जीवन में उचाईयों को प्राप्त कर लेता है बड़े बड़े पदों को प्राप्त कर लेता है आप देखते हैं जब आप अपने घरों के अंदर दाल सबजी फ्राई करते हैं और दाल सबजी में जब फ्राई की जाती है तो उस समय जो है आपको दाल सबजी भोजन आदिक का स्वाद आता है यह स्वाद कैसे आया क्योंकि व्यक्ति अपने जीवन में और इद्नल भोजन का स्वाद तो लेता ही नहीं है जितना भी स्वाद लेता है वह उपर से ही लेता है मिर्च मसालों का ही स्वाद लेता है अश्टि भोजन का स्वाद तो सादू संत जिस दिन निरस भोजन करते हैं उस दिन अपने जिवन में अनुभव करते हैं हाँ यदि डाक्टर ने मना कर दिया कि आप कोई एक भी रसका सेवन नहीं करना है ना दूद खाना है ना घी खाना है ना नमक लेना है ना तेल लेना है ना मिर्च मसाले लेना है तब आप जो है उस भोजन का स्वाद औरिजनल भोजन का स्वाद अपने जीवन के अंदर ले स जहां उपर से डाला जाता है उसका कोई स्वाद नहीं आता है यह तो क्यों जुबान का स्वाद है इनसान जो है इस रस्तना के पीछे इतना लोलोपी हो गया है कि वह उपर से डाल डाल करके अपने जिवन में वह स्वाद लेता है भोजन स्वादिष्ट कैसे बना दाल स्वादिष्ट कैसे बने ध्यान रखना जो उपर से डाला गया है मिर्च मसाले उन मिर्च मसालों ने अपने जिवन के अंदर तप्तना प्रारंब किया चू तक नहीं किया आवास तक नहीं कि उन्होंने अपने आपको समर्पन दे दिया और समर्पन दिया तो आज भी जो है अत्यंत स्वादिष्ट के रूप में परिवर्तित हो गए सुरू से लेकर अंत तक जड़ा भी चू नहीं किया समर्पन दे दिया जिसके कारम आपकी दाल सबजी यह सब जो है स्वादिष्ट बन गई यह समर्पन का फल होता है जब एक शिश्य अपने जिवन में गुरू को समर्पित कर देता है तो वह गुरू से क्या-क्या प्राप्त नहीं कर सकता जिस एक लव्य ने परोक्ष में गुरू को समर्पन दे दिया रोज प्रति दिन गुरू की भक्ति आर्ति अगर्वत्ति लगा करके उनसे विद्या से ग्रहन करता रहा और एक दिन जो है बहुत बड़ा धनुर धारे विद्यादर बन गया जिस दिशा से आवाज आती उसी दिशा में बान छोड़ देता और उसका शिकार हो जाता ऐसे विद्या एक लव्यनिस ग्रहन कर ली समर्पन के फल्स्वरू व्यक्ति के भीतर जब समर्पन का भाव जागरत होता है उस समय कुछ भी नू नच नहीं होती है दिन तो दिन रात तो रात महा पर कोई तर्क वित नहीं दिखाई देता है जब पती पत्नी अपने आप में दोनों में एक दूसरे को समर्पन दे देते हैं तो फिर वहां पर कोई विकल्प पेदा नहीं होता है उनकी सुक्स विदाओं में किसी प्रकार की बादा उपस्थित नहीं हो सकती है समर्पन का फल इतना बड़ा मि होती हैं कभी जगना नहीं होता है कभी भी समवाद नहीं होता है ऐसा समर्पन का फल इंसान को अपने जीवन में देखने को मिलता है जहां व्यक्ति अपने जीवन में संकल्प करता है संकल्प करना बहुत कठिन काम है विकल्पों को नश्ट करने के लिए संकल्प किये जाते हैं और संकल्प करने के लिए भीतर उस सहां जागरत होता है तब जाकर के संकल्प हो पाता है और जब उस्सा होता है तो समर्पन करने का भाव व्यक्ति के भीतर आता है कि मुझे ये काम करना है और जब तक मैं समर्पन नहीं करूंगा तब तक मुझे अपने जिवन में कुछ भी प्राप्त नहीं हो पाएगा ऐसा विचार करके वह व्यक्ति अपनी जीवन में समर्पन देता है और समर्पन देता है तो फल भी उसको मिलता है संसारी प्राणी अपने जीवन में जब समर्पन करता है समर्पन देता है तो वह उस समर्पन के फल स्वरूप सब कुछ हासिल कर लिया करता है एक शिश्य जब गुरू को समर्पित कर देता है समर्पन का मतलब होता है अपने आपको मिटा लेना मेरा कुछ भी नहीं है तब वह जीवन में व्रद्धी कर पाता है जितने भी महान महान पूरुष हो गए उन्होंने अपने जीवन में समर्पन किया गुरू को समर्पित किया जहां चार बच्चे घर आंगन में खेल रहे थे और खेलते खेलते जो है सायंकाल का समई था एक निर्गरंत आचारे देव उसमार्प से निकले और निर्ग्रंत आचारे देव जो हैं उस मारक से निखले तो बच्चे लोग जो हैं कुछ खेल खेल रहे थे कहें गिली डुंडा गिली डंडा से खेल खेल रहे थे कोई काज की अंटी का खेल खेल रहे थे कोई खौकों का खेल खेल रहे थें नाना प्रकार के खेल जो खेल रहे थें वे निर्गरंत आशारे देव वहाँ पर कोच्छन के लिए खड़े हो गए देखां कि कुछ बच्चे काज की गोलियों को एक की उपर एक एक की उपर एक एक की उपर एक चड़ाते जा रहे थे किसी ने पांच चड़ा दी किसी ने साथ चड़ा दी किसी ने दस चड़ा दी किसी ने बारा चड़ा दी जैसे ही बारा गोलियों को देखा और जो उस बच्चे को पूछा कि बेटा तुम्हारा घर कहा है बच्चे ने कहा आपको पता नहीं कि बच्चे कहां खेला करते हैं बच्चों का घर कितना दूर होता है वो बच्चे बहुत प्रतिभावान होते हैं आज के वर्तमान के बच्चे भी प्रतिभावान होते हैं. आज जो हैं उनके साथ में कोई उलज नहीं सकता. उनके ऐसे ऐसे तरक वितरक आज जो हैं उनके हुआ करते हैं. बच्चे बड़े प्रतिभावान होते हैं, समस्दार होते हैं, उनकी भुद्धी तीवर होती है बच्चे ने के दिया, कि आपको पता नहीं कि बच्चे लोग कहां खिलते हैं, वो हमारा घर सामने, चलो आपके घर पर ले चलो बच्चे ने कहा, ठीके चलिये, और जो है, बच्चा आगे आगे, और निर्ग्रंथ आचारे जो है, वे पीछे पीछे चल रहे हैं जैसे ही, घर पर पहुँचा, और आचारे भी आज समय में, घर पर आयो है, उनका आदर सत्कार किया ध्यान रखना, यदि हमारे सामने से, यदि निर्ग्रंथ सादू निकल जाए, निर्ग्रंथ आचार निकल जाए, तो उट करके भी नहीं करना, ये हमारे जीवन का सौभाग्य है, कि हमारे सामने से आद दिगंबर सादू, चल करके आए हैं, आज मेरा भाग्य बजला, आज जो हें मुझे दिगंबर सादु के दर्शन करने का सवभाग्य अपने जीवन के अंदर मिल गया, यह अपना भाग की समझना, और ले गया, घर के अंदर, मालिक, उच्च आसन दिया, पात रक्षालन किया, आर्गे समर्पन किया, और पुछा की भगवन, आज समय में यह पर कैसे आना हुआ, तो निर्गंत आचारे देव ने कहा, कि मैं आपके पास इसलिए आया हूँ, यह बालक, बहुत बड़ा प्रतिवावान है, इसे मुझे दे दिजिए, मैं इसको पड़ा करके जो हे, वापस आपके पास में भेज दूंगा, माता पिता गद गद हो गए ओहो, मेरे बच्चे में इतनी प्रतिवा है, यह आचारे देव ने अपने जीवन के अंदर अपने निमित ग्यान से जान लिया, हो नहो, बालक जो हे होनहार है, जो हमारे घर में इसने जन्म लिया है, जहां माता पिता को अपनी भितर गोरो उत्पन नहो, कि आज मेरे पु कि जिसके कारण आज एक निर्गरंत आचारिय इस बालक को लेने के लिए स्वयम मेरे घर पर आ गए, मेरे कितना बड़ा सोभाग्य है, जरा से भी नूनच नहीं किया, खुरका की भगवन ले जाएए, आप इसको पढ़ाए लिखाएए, इसको होश्यार करिए, माता पिता कि आजना मिलते ही, वे आचारिय देव उस बालक को अपनी अंगुली पकड़ करके अपने इस्थान पर ले गए है, देखो गुरू का कितना वासल्य होता है, गुरू का कितना प्रेम होता है, कि एक छोटे से बालक को अंगुली पकड़ करके, अपने साथ में लेकर के चल इसलिए इधर गुरु ने उस बालक को जेन धर्म की शिक्षा, नाना प्रकार की शिक्षा, चंद शास्त्र, व्याक्रन शास्त्र, निती शास्त्र, जेन सिध्धान्त का चारो अनियोगों का ज्ञान, उनको शिक्षा दे करके एक बहुत बड़ा विद्वान तैयार कर दिया, इधर आचारे देव ने उनको का कि चलो, अब आपको जो है, आपके माता पिता को हम सोब करके आएंगे, क्योंकि हमने वचन दिया था, कि हम इसको हुश्यार करके, वापस आपके पास में लोटा देंगे, लेकिन उस बालक ने कहा, भगवन आप में घर में प्रवेश्ट नहीं करूंगा, अब तो जो है, मैं दिक्षा लेकर के आत्म कल्यान करूंगा, मैंने संसार सरीर भोगों के सरुप का चिंतन किर लिया है, अब मुझे किसी की आउसकता नहीं है, मुझे ब्या भी नहीं करना है, मुझे कुछ नहीं करना है, मुझे तो अपना आत्म कल्यान करना है, फिर भी गुरु ने जो है, कहा, नहीं, मैंने माता पिता को वचन दिया है, और जो है, मैं आपको वापस लोटा दूंगा, चलो एक बार चलो, फिर येसा विशा देखें रहा है डिले अधर फे माता पिताइ भूण हो गई अपने भच्चों को देख करके कि आज मेरा बेटा विधवान हो गई है आज मैंने अपने जिवन में एयसा कौन सा पुन्य किया था जिसके कारण जो है आज मेरा बेटा इतना बड़ा विद्वान हो गया, विद्वानों की सभा में आगरिम पंक्ती में बेटने योग्य हो गया है, समाज की पंक्ती में आगरिम पंक्ती में बेटने योग्य हो गया है, मेरा कितना पुन्य है, माता पीता बहुत खुश हुए, और कहा कि इससे महां लिए पर बेटे ने कहा कि पिता जी आप में घर में नहीं रहूंगा आप तो में निर्गरंत दिक्षा ले करके आपका नाम रोशन करूंगा जेन धर्म का नाम रोशन करूंगा क्योंकि मुझे सारे विद्ध्याओं का ज्यान हो गया है माता पिता और खुश हो गए चलो आज मेरे कूल का नाम रोशन करने वाला ये बेटा आज मुझे पुर्ण्य से मिला है माता पिता ने तत्का जो है स्वीकरती प्रदान कर दी यादि आज किसी का एकलोता बेटा होता है तो माता पिता जो है उसको परमिशन नहीं देते है लेकिन वह माता पिता धन्य हो गए कि जिनों ने अपने बेटे को स्विकर्दी दे दी और जो है दिक्षा लेकर कर कि आत्म कल्यान का मार्ग प्रसस्त करो ऐसा कर करके उन आचारे देव के हातों में पुनस्त समर्पन कर दिया और जो है उन आचार्य देव ने जो है उस बालक को अपने जीवन के अंदर दिख्षित किया और दिख्षित करने के उप्रांत जो है वे एक महान महान साधक बन गए है वे आचार्य थे भद्र भावू स्वामी अंतिम सुरुत केवली और वे आचार्य थे गो वर्धन आचार यह गुरु शिष्य जो कि भद्रभाव स्वामी संपुन सुरुत के जानकार हुए अंतिम सुरुत केवली हुए और जो है स्रवन बेल गोला की धर्ती पर उन्होंने बारह हजार साधु को लेकर के विहार किया और जो है अपना समय नजदिक आया और समय नजदिक आया तो जो है अपने संग को विशा का चार्य के हाथ में सोकर सोग करके तमिल नाडू में विहार करा दिया और अकेले वहां पर रेकर के जो है उन्होंने अपने बारा वर्स तक सलेखना की साधना की इस प्रकार से जो है यह गुरु के प्रती समरपन का फल उन्हें भद्रभाव स्वा को अपने जीवन के अंदर मिला इस प्रकार से जो है जहां हमें अपने जीवन में ऐसा समरपन यदि मिल जाता है तो हमारे जीवन का काया कल्प हो जाता है हमारा जीवन धन्य हो जाता है इसलिए अपने जीवन में देव सास्त्र गुरु के प्रती समरपित भाव से हम रहे क करके अपने जीवन में सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं और अपन जीवन में आगे बढ़ सकते हैं इसलिए हम अपने जीवन में समर्पन भाव से रह करके अपने जीवन में आत्म विद्या को ग्रहन करते हुए अपने इस मनुष्य जन्म को सार्थक करें इने मंगलमे भावना के साथ बोल्ये गुरुदेवा चैसरे जिस्सागर जिम्हाराज की जाए।